हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका VIDHIKPEDIA पे। आज का हमारा टॉपिक है DEFAMATION यानी कि मानहानि। एक पर्सन की रेप्यूटेशन जो है वो एक बहुत ही वैल्यूएबल संपत्ति मानी जाती है और हर व्यक्ति का ये अधिकार होता है कि वो अपनी रेप्यूटेशन को बचाए। ये एक ऐसा राइट है जो कि एक इनहेरेंट पर्सनल राइट माना जाता है और इसे राइट इन रेम भी माना जाता है, मतलब right good against all person in the world. DEFAMATION जो है वो किसी ओरल या रिटन स्टेटमेंट से किया जाता है जो कि कोई एक व्यक्ति किसी और दूसरे व्यक्ति के रेप्यूटेशन को हानि पहुंचाने के लिए करता है। DEFAMATION के दो प्रकार होते हैं, पहला लिबेल और दूसरा स्लैंडर। अगर कोई स्टेटमेंट रिटन वे में या पब्लिश्ड वे में हो तो उसे लिबेल माना जाता है और वहीं अगर कोई स्टेटमेंट स्पोकन वे में हो तो वो स्लैंडर के अंतर्गत आता है। लिबेल के प्रकार होते हैं permanent writing, printing, caricature etcetera. वहीं स्लैंडर में वे ऑफ स्पीकिंग या जेस्चर आता है। विनफील्ड डिफाइन करते हैं DEFAMATION को एक पब्लिकेशन ऑफ स्टेटमेंट के रूप में जो कि एक व्यक्ति के रेप्यूटेशन को कम करता है उसके एस्टिमेशन में right thinking members of society में। अब आते हैं लिबेल और स्लैंडर के बीच में डिफरेंस की। तो लिबेल जो है वो DEFAMATION को वो प्रकार है जो कि परमानेंट फॉर्म में किया जाता है, जैसे कि राइटिंग, प्रिंटिंग, पिक्चर एटसेट्रा। वहीं स्लैंडर जो है वो ट्रांजिएंट फॉर्म में किया जाता है, जैसे कि वे ऑफ स्पीच या जेस्चर के रूप में। लिबेल जो है वो क्रिमिनल और सिविल दोनों रॉन्ग होता है। वहीं स्लैंडर जो है वो एक सिविल रॉन्ग होता है, लेकिन कुछ वर्ड उसे क्रिमिनल ऑफेंस बना देते हैं, जैसे जो कि होते हैं ब्लैस्फेमस या सिडिशियस इन नेचर के। लिबेल जो है वो एक इन्फ्रिंजमेंट है राइट का और उसको प्रूव करने के लिए जरूर, उसको एक्चुअल डैमेज प्रूव करने की जरूरत नहीं होती। वहीं स्लैंडर जो है वो एक्शनेबल तभी होता है जब स्पेशल डैमेज प्रूव किया जाए। लिबेल जो है वो ग्रेटर डेलिब्रेशन दिखाता है मैलिफ इंटेंशन का, मतलब बुरे इंटेंशन का कि वो किसी व्यक्ति को डिफेम करना चाहता है। वहीं स्लैंडर जो है वो हीट ऑफ पैशन या हीट ऑफ मोमेंट में या प्रोवोकेशन में कर दिया जाता है, जो, अ, कुछ शब्द बड़बड़ा के। लिबेल जो है वो आइज को एड्रेस करा जाता है, वहीं स्लैंडर जो है वो ईयर्स को एड्रेस किया जाता है। अब आते हैं एसेंशियल्स ऑफ DEFAMATION पे। तो जो पहला एसेंशियल है वो है कि स्टेटमेंट फॉल्स और डेफेमेटरी होना चाहिए, दूसरा वो प्लेंटिफ को रेफर किया जाना चाहिए और तीसरा वो पब्लिश होना चाहिए। अगर डेफेमेटरी वर्ड के रिक्वायरमेंट की बात की जाए तो ये उसमें ये देखा जाता है कि एक सोसाइटी का नॉर्मल व्यक्ति उसे किस रूप में परसीव करता है। अगर वो फीलिंग ऑफ हेट्रेड, कंटेम्प्ट या रिडिक्यूल या फियर या फिर डिसलाइक को कंसीडर करे तो वो डेफेमेटरी होता है। इन्यूनेंडो, हम कभी-कभी जो स्टेटमेंट है वो प्राइमा फेसी इनोसेंट लगता है, मतलब डेफेमेटरी नहीं लगता है, बट उसमें कुछ ऐसे छुपे हुए या सेकेंडरी मीनिंग होते हैं जो कि डेफेमेटरी के रूप में होते हैं। तो डिफेंसेस की बात करें अगर DEFAMATION की, तो पहला है जस्टिफिकेशन एंड ट्रुथ, दूसरा है फेयर कमेंट और तीसरा है प्रिविलेज।
वो एब्सोल्यूट हो सकते हैं या फिर qualified. Justification of and truth की बात करें तो अगर कोई भी स्टेटमेंट दी जाती है तो वो जस्टिफाइड हो और सच हो। वहीं अगर फेयर कमेंट के एसेंशियल्स की बात करें तो वो तीन होते हैं। पहला, वो एक कमेंट होना चाहिए, मतलब कोई एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन होना चाहिए, ना कि असर्शन ऑफ फैक्ट। दूसरा, वो फेयर होना चाहिए, मतलब बिना मैलिस के या बिना बुरे नियत के होना चाहिए। और तीसरा, वो पब्लिश्ड रूप में हो पब्लिक इंटरेस्ट के। एब्सोल्यूट प्रिविलेज की बात करें तो वो आते हैं पहला आर्टिकल 105 क्लॉज 2 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, जो कि कहता है कोई स्टेटमेंट अगर किसी मेंबर द्वारा दिया जाए किसी भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट के, या फिर कोई रिपोर्ट पब्लिश की जाए किसी हाउस ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा। वहीं दूसरा जुडिशियल प्रोसीडिंग्स, जहां कोई एक्शन नहीं लिया जाता किसी जज, काउंसिल, विटनेस या पार्टीज के अगेंस्ट। क्वालिफाइड प्रिविलेज में आ, बात करें तो क्वालिफाइड प्रिविलेज एब्सोल्यूट प्रिविलेज से दो एस्पेक्ट में अलग होता है। पहला, जो स्टेटमेंट है वो विदाउट मैलिस हो, मतलब कि बिना किसी गलत नीयत के दिया गया हो। और वहीं दूसरा, जो स्टेटमेंट है वो किसी प्रिविलेज्ड ओकेजन में दिया गया, मतलब वो व्यक्ति जो उस कम्युनिकेशन को कर रहा दे रहा हो वो इंटरेस्ट हो उसका या फिर ड्यूटी हो सोशल, लीगल या मॉरल कि उसको ये पब्लिक करना है। अब आते हैं कुछ केस लॉ DEFAMATION से रिलेटेड। तो पहला केस लॉ है प्रोफेसर इम्तियाज अहमद वर्सेस दुर्दना ज़मीर। इस केस में एक प्रोफेसर होते हैं सोशियोलॉजी के जेएनयू में, प्रोफेसर इम्तियाज अहमद, उनके खिलाफ और एक फैमिली के खिलाफ एक केस फाइल कर दिया जाता है डाउरी का दुर्दना ज़मीर के अगेंस्ट वुमेन सेल में। इसके चलते प्रोफेसर इम्तियाज़ अहमद को एंटिसिपेटरी बेल मिल जाती है, लेकिन वो एक केस फाइल करते हैं डैमेज का दुर्दना ज़मीर के अगेंस्ट कि उनकी वजह से ए, उनकी रेपुटेशन की हानि हुई है और उनको एक परपेट्रेटर माना गया डाउरी डिमांड के लिए, और एक अंसारी वर्ड डेलिबरेटली ऐड किया गया है उनके नेम के आगे, और ये जो अंसारी वर्ड है ये लोअर कास्ट के पीपल को दिखाता है। तो कोर्ट ये डिसाइड करता है कि जो अंसारी वर्ड है वो डेफेमेटरी नहीं माना जा सकता क्योंकि लोअर कास्ट के पीपल का नाम डेफेमेटरी नहीं होता है और इस वजह से उनकी कोई इमेज प्रभावित नहीं हुई है। और जो प्लेंटिफ है वो अभी तक जेएनयू में प्रोफेसर हैं और वो अपना वो टीवी शोज में भी आते रहते हैं और अपने नोन वाइफ के लिए जाने जाते हैं। और जब तक इस केस के फैक्ट्स क्लियर नहीं हो जाते और वो गलत नहीं साबित हो जाते तो ये DEFAMATION का केस फाइल नहीं हो सकता है, तो कोई एक्शन अराइज नहीं होता है, तो सूट को डिसमिस कर दिया जाता है। अगला केस लॉ है तुषार कांति घोष वर्सेस बीना भौमिक। इस केस में एक अमृत बाजार पत्रिका में एक आर्टिकल पब्लिश होता है जिस नाम से कि पत्रिका copies looted another daylight robbery by discharged employees, जिसमें बिना भौमिक को यूनियन लीडर और कंट्रोलर कहा जाता है मिसेस भौमिक यूनियन का, जिसके मेंबर्स और हायरलिंग्स जो हैं वो डेलाइट रॉबरी करते हैं। इसमें यह भी कहा जाता है कि बिना भौमिक का यूनियन कोई यूनियन नहीं है, वो डेलिबरेटली एफिलिएटेड है किसी सेंट्रल यूनियन से, एक सबटरफ्यूज के रूप में। प्लेंटिफ जो एक DEFAMATION सूट फाइल करती है लिबल का डिफेंडेंट के अगेंस्ट। जो ट्रायल कोर्ट है वो डिफेंडेंट को गिल्टी कहता है DEFAMATION का और ये कहता है कि जो पब्लिकेशन है वो डेफेमेटरी स्टेटमेंट किसी प्लेंटिफ के अगेंस्ट पर्सनली है, दिया गया है। डिफेंडेंट अपनी लिमिट्स को ओवर स्टेप करता है फेयर कमेंट के नाम पे और मैलिस के साथ। कोर्ट जो है वो पाँच हज़ार रुपये कंपेंसेशन प्लेंटिफ को दिलाती है और इंजंक्शन ग्रांट करती है कि डिफेंडेंट कोई भी आगे आर्टिकल पब्लिश नहीं करेगा लिबलस वर्ड्स के साथ प्लेंटिफ के अगेंस्ट। जो प्लेंटिफ जो डिफेंडेंट है वो बाद में इसके अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल करते हैं। इस केस में सुप्रीम कोर्ट भी अंत में यही डिसाइड करता है जो प्लेंटिफ है उन्होंने हर एविडेंस दिया होता है कि जो एक्यूजेशन है उनके अगेंस्ट दिए गए वो लिबलस इन फैक्ट और लॉ है, तो वो जो डिफेंडेंट जो केस फाइल करते हैं वापस से वो अपील डिसमिस हो जाती है। आखिरी केस लॉ है रुस्तम के करंजिया वर्सेस के एम डी ठाकर से। इस केस के फैक्ट्स की बात करी जाए तो ब्लिट्स में एक आर्टिकल पब्लिश होता है हाउस ऑफ ठाकरडे के नाम से, जो कहता है प्लेंटिफ जो चेयरमैन है एक टेक्सटाइल कंट्रोल बोर्ड का, उसने अपनी पोजीशन का एक्सप्लॉयटेशन किया और एनॉर्मस वेल्थ एक्यूमुलेट किया है लॉफुल और इलीगल मीन्स से। जो क्वालिफाइड प्रिविलेज का डिफेंस है वो लिया गया था डिफेंडेंट द्वारा, लेकिन इस प्ली को रिजेक्ट कर दिया गया था दोनों ग्राउंड्स पे। जो एलिमेंट्स ऑफ ड्यूटी होती है किसी स्टेटमेंट को कम्युनिकेट करने के लिए वो भी मिसिंग थी। इस केस में ये डिसाइड किया गया कि जो मियर फैक्ट है वो जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट का होना ही ज़रूरी नहीं है और जो पर्सन न्यूज़पेपर या फिर न्यूज़पेपर है उसकी ये ड्यूटी है कि वो कम्युनिकेट करे वो फैक्ट, और जो आर्टिकल था वो मैलिशियसली पब्लिश किया गया था। इनसे पहले ओकेजन्स में भी जो न्यूज़पेपर है उसने ऐसी चीज़ों को पब्लिश किया गया था और जो प्लेंटिफ है उन्होंने डिफेंडेंट एडिटर से माफ़ी मंगवाई थी उन डेफेमेटरी आर्टिकल्स के लिए। तो दोस्तों ये था DEFAMATION पे एक डिटेल्ड वीडियो और उससे रिलेटेड केस लॉ। ऐसे ही अन्य वीडियोस के लिए VIDHIKPEDIA को फॉलो करना ना भूलें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया लाइक कर, करें और सब्सक्राइब भी कर लें। VIDHIKPEDIA को देखने के लिए धन्यवाद।